आज पेश होगा बजट अली निर्भया गैंगरेप केस के दोशियों की फासी दिल्ली की पटियाला हाउस कोट ने अगले आदेश तक डेथ वारिन पर रोक लगाई नागरिक्ता कानून के खिलाफ दिल्ली समेट देश के अलग-अलग शहरों में धरना और विरोध रदर्शन जारी शाहीन बाग में जारी महिलाओं के धरने का आज 49 वाद दिन जामिया में हुई फायरिंग के मामले में जामिया के पूर उच्छात्रों ने खोला मोर्चा केंद्रिय मंत्रिय अनुराग ठाकुर, बीजेपी सांसत प्रवेश वर्मा और बीजेपी उमिद्वार कपिल मिश्वरा के खलाप फुलिस में शिकायत दर्श कराई आरोपी नाबालिक को 14 दिन की प्रोटेक्टिव कस्टडी में भेजा गया सालरी में बढ़ोत्री समेत कई मांगो को लेकर लाखो बैंक करमचारियों की हरताल का आज दूसरा दिन सरकारी बैंकों में काम काज ठप चीन के वुहान शहर से निकला कोरोना वाइरस दुनिया के 25 देशों में फैला चीन में अब तक कोरोना वाइरस से 269 लोगों की मौत चीन के वुहान से 324 भारतियों को लेकर एयर इंडिया का स्पेशल विमान भारत पहुँचा दिल्ली और मानेसर के कैम्प में रहेंगे चीन से लोटने वाले भारतियों 47 साल बाद ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर हुआ यू छोडने वाला पहला देश बना ब्रिटेन और वेलिंग्टन में खेले गए चौथे T20 मैच में भारत ने एक बार फिर न्यूजिलेंड को सूपर ओवर में हराया जीत के बाद भारत सिरीज में 40 से आगे